Fatehabad की मार्केट कमेटी के मंडी सुपरवाइजर को विजिलेंस की टीम ने तीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपी के कब्जे से रुपए भी बरामद कर लिया है। बताया जा रहा है कि गांव भूतन कला में कृषक सीड्स के नाम पर सुरेंद्र प्रकाश फैक्ट्री चलाता था। बताया जा रहा है कि एक महीने पहले मार्केट कमेटी मंडी सुपरवाइजर मदन लाल ने इस सीड्स केंद्र का निरीक्षण किया था और निरीक्षण के दौरान फैक्ट्री में कई खामियां निकाल दी। आरोप है कि मंडी सुपरवाइजर मदन लाल ने सुरेंद्र प्रकाश से दो लाख रुपए की डिमांड भी की, लेकिन सुरेंद्र ने कहा कि उसके पास इतने रुपए नहीं हैं। बाद में ये मामला चालीस हजार रुपए में तय हो गया।
ये आज हमारे को शिकायत मिली थी। हमारे शिकायतकर्ता हैं सुरेंद्र प्रकाश सनोफ श्री रामचंद्र, ये बिरडाना गांव के रहने वाले हैं और इन्होंने इनके एक पार्टनर हैं प्रदीप, उनके साथ कृषक सीड प्लांट ये बूथन कला कर रखा है इन्होंने और ये अपना बीज तैयार करके इसका इनके पास हरियाणा सरकार से मान्यता प्राप्त लाइसेंस भी है। तो जो ये हमारा आरोपी है मदन सिंह, ये मंडी सुपरवाइज़र है। ये पिछले अप्रैल मार्च में इनके सीड प्लांट पे निरीक्षण के लिए गए थे। उन पर दबाव बनाया कि भाई आपका लाइसेंस हम कैंसिल करवा देंगे, आपका स्टॉक कम ज़्यादा दिखाकर। इसकी एवज में इन्होंने वहाँ दो लाख रुपए की डिमांड की थी। तो इन्होंने फिर इसको मना कर दिया, भाई हम नहीं देंगे, हमारे खिलाफ कोई भी कार्रवाई करो आप। उसके बाद मार्च में ये इनको फ़ोन करने लग गया, भाई आप ये हमारे को पैसे दे दो नहीं तो आपका कैंसिल करवा देंगे लाइसेंस। उसके बाद ये अभी ऑफिस में आके मिले थे, जिसमें इसने उन्होंने दोबारा से चालीस हज़ार की मांग की। आज तीस हज़ार में ये रेड हैंडेड पकड़ा गया। तो तीस में इनका फाइनल हो गया था, जिसकी इनके पास रिकॉर्डिंग भी है।
तो रिकॉर्डिंग के आधार पर कार्रवाई की गई।
हाँ, रिकॉर्डिंग भी है इनके पास।
कहाँ से काबू किया इसको?
इसको ऑफिस से जी।
सुरेंद्र कुमार ने इस मामले की शिकायत विजिलेंस को दी। वहीं सूचना मिलते ही डी सी ने खजांची अधिकारी राकेश कुमार को ड्यूटी मजिस्ट्रेट नियुक्त किया। सुरेंद्र कुमार को तीस हजार रुपए पाउडर लगाकर दे दिए। जैसे ही मदन लाल ने रुपए लिए तो उसके हाथ लाल हो गए और टीम ने उसे पकड़ लिया। विजिलेंस डी एस पी राजेश मलिक ने बताया है कि तीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए मार्केट कमेटी के मंडी सुपरवाइजर मदन लाल को गिरफ्तार किया है। फतेहाबाद से रमेश कुमार, Punjab Kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।